जोहार दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे झारखंड का मैप पीछे बना हुआ है। तो आज से हम लोग झारखंड के बारे में इसके सारे जानकारी को समझने का प्रयास करेंगे, ना कि पढ़ने का। पढ़ने के लिए तो आप लोग के पास ढेर सारा बुक होगा, हर किसी के पास स्पर्धा है, उड़ान है, शिवांगन है, तिवारी है, मनीष रंजन है, कई सारे बुक आप लोग लेकर के अपने घर में सजा के रखे होंगे। कई लोगों के पास नोट्स होगा, कई लोगों के पास मास्टर वीडियो होगा, तो कई तरह के चीज़ होते हैं। लेकिन इतना सब कुछ करते हैं हम लोग, लेकिन जो अभी यहाँ का नीति है जिसके वजह से क्या हो रहा है कि नौकरी में इतना विलंब हो रहा है, जिसके वजह से आप जो पढ़ के रखे हैं ना, जितना नोट्स बना के रखे हैं, वो वहीं पे बना के ही रखा हुआ रह जाएगा। आप एक बार पढ़ लीजिएगा, दो महीना बाद फिर से खोलिएगा, लगेगा कुछ नहीं पढ़े, फिर से शुरू से पढ़ना होगा। इसलिए मेरा उद्देश्य ये है कि आप लोग सिर्फ उसको पढ़िए नहीं, हम ये नहीं बोल रहे कि पढ़ना नहीं है, पढ़िए, लेकिन उसको रियल लाइफ से रिलेट करके पढ़िए। झारखंड में आप जी रहे हैं, स्पेशली उन स्टूडेंट्स को हम बोल रहे हैं, बोल रहे हैं जो झारखंड के हैं और जो झारखंड में रह करके यहाँ से तैयारी कर रहे हैं, या झारखंड में नहीं भी कहीं और से रह के तैयारी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ उसका जीवन गुजरा है, तो वो इसको समझने का कोशिश कीजिए। जैसे कि बोला गया है ना कि अपना दिसोम अपन राज, तो कि अबुआ दिसोम अबुआ राज टाइप में, तो अबुआ दिसोम क्या हो गया, अपना जो हो गया, अपना देश के बारे में जानना, दे-, देश मतलब अपना झारखंड के बारे में। तो अपना झारखंड के बारे में हम लोग को जानना, यहाँ पे जी रहे हैं, यहाँ पे रह रहे हैं, यहाँ पे खा रहे हैं, तो इसको पढ़ तो रहे हैं वो ठीक है, लेकिन उसको क्या आप रियल लाइफ से कभी रिलेट कर पा रहे हैं? जैसे कि आज के वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं झारखंड का स्थिति और विस्तार। तो झारखंड का स्थिति और विस्तार जब हम बताएंगे तो इसमें आप भी इसका अंश हैं, आप भी किसी ना किसी जिले में हैं, आपका जिला भी कोई, आपका जिला का भी कोई पड़ोसी जिला होगा, या तो वो किसी पड़ोसी राज्य से वो टच कर रहा होगा, इसी से तो क्वेश्चन पूछता है। तो आप लोग हर चीज़ को सिर्फ रट के सोचिएगा याद रखने के लिए, तो ये थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब हाँ, जैसे इसमें अब बताएंगे तो अधिकतर छा-, छात्र जैसे इसमें जो तैयारी कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं झारखंड से संबंधित रहेंगे, तो हम कोशिश करेंगे कुछ इसमें खोरठा जो स्थानीय भाषा है यहाँ पे उसको यूज़ करने का। तो उसके लिए ये भी हो जाएगा कि स्थानीय बोलचाल की भाषा में उसको किस तरह से हम लोग पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, समझने का कोशिश कीजिएगा, और अगर आपको पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए अब बिना देर किए हुए आगे शुरू करते हैं झारखंड का स्थिति और विस्तार के बारे में। तो झारखंड को पढ़ने से पहले, इससे पहले हम वीडियो में क्या बता रहे थे, यूनिवर्स के बारे में, ब्रह्मांड के बारे में, तो ये भी उसी का हिस्सा रहा होगा। तो यूनिवर्स का हिस्सा तो सब है, जिसमें हमारा सौरमंडल आ जाता है, सौरमंडल में पृथ्वी है। अब हम पृथ्वी से शुरू करते हैं कि झारखंड कहाँ पे है। जैसे कि पूछ सकता है कि झारखंड पृथ्वी के किस गोलार्ध में है, तो गोलार्ध पूछेगा। तो बेसिकली पृथ्वी का दो गोलार्ध है, कौन सा, उत्तरी गोलार्ध है नॉर्थ, और ये साउथ, दो गोलार्ध है। तो हम लोग का जो झारखंड आता है तो वो पूछेगा तो वो किस में होगा, तो इंडिया में। पहले इंडिया देखना होगा, तो इंडिया हम लोग का कहाँ है, उत्तरी गोलार्ध में। तो इंडिया जब उत्तरी गोलार्ध में है तो झारखंड में कहाँ हो जाएगा, उत्तरी गोलार्ध में, अक्षांश रूप से। इसका हम अक्षांश और विस्तार, अक्षांश और देशांतर भी अभी आप लोग को विस्तार से बताएंगे। तो इतना समझ लीजिए कि कहाँ है, उत्तरी गोलार्ध में है। उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में इंडिया है, इंडिया में फिर झारखंड है। आइए अब हम लोग आगे देख लेते हैं।
कि उत्तरी गोलार्ध में इंडिया हो गया तो इंडिया का किस भाग में है। अब क्वेश्चन पूछेगा कि भारत में इसका स्थिति कहाँ है झारखंड का। जैसे कि भारत का हम दक्षिणी भाग बताएं तो ये दक्षिणी भाग में ये क्या हो गया, ये पेनिनसुलर रीजन जिसको बोलते हैं। ऊपर में इसका मुंडी इधर से रहेगा, इधर से ये बनेगा, तो इधर हम लोग को नहीं देखना नीचे का, ये क्या बोला जाता है इसको, प्रायद्वीपीय भाग। ये प्रायद्वीपीय, जब हम भारत का भूगोल आप लोग को पढ़ाएंगे तो उसमें विस्तार से इसको बताएंगे कि प्रायद्वीपीय भाग इसको क्या, कौन सा भाग है, क्या बोला जाता है। फिलहाल इतना याद, जो नीचे का भाग है इसी का प्रायद्वीपीय भाग का क्या उत्तर पूर्वी भाग में यहाँ पे हमारा झारखंड है। देखिएगा इस भाग में अगर पूछेगा भारत के किस ओर है झारखंड, तो भारत का प्रायद्वीपीय भाग है उसका उत्तर पूर्वी भाग में, प्रायद्वीपीय भाग का उत्तर पूर्वी भाग में। ये कौन सा रीजन था, तो ये हमारा छोटा नागपुर का जो पठारी भाग है, छोटा नागपुर का पठारी भाग, उसी को झारखंड के रूप में उसको चिन्हित किया गया है। तो ये हो गया स्थिति विस्तार की पृथ्वी में कहाँ पे स्थित है, तो उत्तरी गोलार्ध में। इंडिया में कहाँ स्थित है, तो उसका प्रायद्वीपीय पठार का उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। अब हम लोग आते हैं कि आप लोग को बताएं कि जो झारखंड है वो किस गोलार्ध में है पृथ्वी का, तो उत्तरी गोलार्ध में है। तो उत्तरी गोलार्ध में इसका अक्षांश अब हम लोग देखते हैं। तो अक्षांश किसको बोलते हैं, ये जो लाइन होता है, ये लाइन, जैसे ये गोलार्ध है तो ये लाइन जो है ये जीरो डिग्री मान लीजिए, जीरो डिग्री के बाद ये साढ़े तेईस डिग्री होता है, तो ये हो गया, ऊपर जाएगा तो ये उत्तरी अक्षांश, नीचे आएगा तो दक्षिणी अक्षांश। तो हमारा जो झारखंड है ये जीरो डिग्री से कहाँ है, उत्तर में है, तो उत्तर में इस जगह इंडिया में है, तो ये उत्तरी अक्षांश में आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन पूछेगा कि किस गोलार्ध में है, तो उत्तरी गोलार्ध में इसका अक्षांश पूछेगा कितना है, तो ये नीचे का, सबसे नीचे का अगर ये लाइन मान लिया जाए कि सबसे नीचे में ये अक्षांश है और ऊपर में ये अक्षांश है, तो कितना जाएगा, तो नीचे का जो पूछेगा तो वो है 21 डिग्री अंठावन मिनट 10 सेकेंड। कितना, 21 डिग्री अंठावन मिनट 10 सेकेंड। इसको आप लोग याद कर सकते हैं, अपना कोड से याद कर सकते हैं, या तो जैसे भी आपको या रट के याद कर सकते हैं। ये स्टार्ट कहाँ से होगा, 21 से, 21 डिग्री अंठावन मिनट 10 सेकेंड, यहाँ से ये स्टार्ट होगा। उसके बाद इसका जो सबसे ऊपरी है, सबसे ऊपरी अक्षांश जो यहाँ पे टच करेगा वो कितना होगा, ऊपरी अक्षांश, ये है 25 डिग्री 18 मिनट। ये दोनों नॉर्थ है, एन एन जो लिखे हैं इससे उत्तरी अक्षांश होता है, मतलब कि हम लोग उत्तरी गोलार्ध का जो अक्षांश है उसमें कहाँ से कहाँ तक, तो 21 डिग्री अंठावन मिनट। अगर पूरा याद नहीं कर सकते तो कम से कम इक्कीस अंठावन तो याद रख, रखना ही होगा। तो 21 डिग्री अंठावन मिनट से लेकर के कहाँ हो जाएगा, 25 डिग्री 18 मिनट। तो अंठावन और 18 मिलता जुलता है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और यहाँ जो गैप बढ़ेगा तो वो कितना, 21 और 4 25, मतलब कि 4 का यहाँ पे गैप आपका बढ़ रहा है, तो वो थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि 21 डिग्री अंठावन मिनट और ऊपर जाएगा 4, तो 21 4 25 हो जाएगा, 25 डिग्री 18 मिनट। तो ये आपका हो जाएगा क्या, अक्षांश, उत्तरी अक्षांश। आपको क्वेश्चन में दोनों दे देगा, 21 डिग्री अंठावन मिनट नॉर्थ भी, 21 डिग्री अंठावन मिनट साउथ भी। तो आपको ध्यान रखना है कि उत्तरी अक्षांश लिख रहा है कि दक्षिणी अक्षांश, यहीं पे स्टूडेंट फंसता है। पढ़ता सब है, ऐसा नहीं कि पढ़ने में कोई कमी करता है, लेकिन वहां जब क्वेश्चन घुमा देता है बस वहीं पे सब फंस के रह जाता है। इसलिए अगर इसका अक्षांश पूछे तो वो ध्यान रखिएगा 21 डिग्री अंठावन मिनट 10 सेकेंड से लेकर के 25 डिग्री 18 मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। इस उत्तरी अक्षांश इसका विस्तार है उत्तर की ओर। अब इसका पूछेगा देशांतर, तो देशांतर कौन सा लाइन होता है? तो ये जो खड़ा लाइन होता है, तो ये खड़ा लाइन होता है, ये देशांतर कहलाता है। अब इस देशांतर में हम लोग जानते हैं कि एक जीरो डिग्री होता है जो ग्रीनविच टाइम है। इसको हम जब ज्योग्राफी पढ़ाएंगे, फिजिकल ज्योग्राफी, उसमें एकदम बहुत विस्तार से इसको बताएंगे कि अक्षांश देशांतर क्या होता है। फिलहाल समझने के लिए याद रखिए, तो इस जीरो डिग्री से हम लोग कितना दूरी पे हैं, इंडिया का जो है, बेसिकली हम लोग इंडिया को लेकर के चलते हैं, तो इंडिया जो है वो 5.5 घंटा हम लोग का आगे है। तो उसी हिसाब से हम लोग का जो यहाँ पे आएगा साढ़े बरासी डिग्री पे लगभग आता है। तो साढ़े बरासी डिग्री के बाद ही हम लोग का ये पकड़ेगा। तो एक साढ़े बरासी डिग्री जो भारत का मानक समय जिसको बोला जाता है निर्धारण, उससे हम लोग इस साइड में है, किधर, और पूर्व के साइड में। तो पूर्व के साइड में बढ़ते जाता है। याद रखिएगा कि पृथ्वी में जो जीरो डिग्री है इसके इधर जाएगा तो इधर क्या होता है, तो इधर पॉजिटिव बढ़ता है, इधर आएगा तो इधर माइनस होता है। कौन? देशांतर रेखा। देशांतर रेखा, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, इधर पूर्वी और इधर पश्चिमी, इंग्लिश में ईस्ट और वेस्ट ये कहलाता है। तो ये चीज समझ लीजिएगा कि देशांतर हम लोग किस देशांतर में है, तो पूर्वी देशांतर में। पूछेगा झारखंड किस देशांतर में है, तो पूर्वी देशांतर में आता है। अब पूर्वी देशांतर में कहां से कहां तक इसका विस्तार है, तो ये लाइन ऐसे समझ लीजिए, ये खड़ा समझ लीजिए ऐसे कि इसका जो लास्ट यहाँ पे आ रहा है तो ये कितना है, तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड। कितना है, तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड, किधर, पूर्वी देशांतर, ठीक है, पूर्वी देशांतर। नीचे हम देखे थे 21 से 4 बढ़ रहा था 25, तो इसमें भी अगर आपको याद है तिरासी याद है तो तिरासी और 4 कितना होगा, चार तीन सात, तो तिरासी और चार सतासी डिग्री। तो इसका भी ये जो लाइन है, ये खड़ा वाला लाइन, तो ये खड़ा और ये खड़ा वाला लाइन कितना हो जाएगा, ये देशांतर का, तो तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड। यहां से लेकर कितना, चार इसमें बढ़ा देंगे, सतासी डिग्री संतावन, तो सतासी संतावन तो एक ही जैसा मिलता जुलता है, तो आप याद रख सकते हैं। तो इसमें देख लीजिए, इसमें भी चार बढ़ रहा है, इसमें भी चार डिग्री बढ़ रहा है, अक्षांश भी चार डिग्री बढ़ रहा है, देशांतर भी चार डिग्री बढ़ रहा है। बस थोड़ा सा आपको किसी तरह से उसको याद रखना है, एक कोड रख गया कि तिरासी शुरू में इसका याद रखना है, इसमें इक्कीस याद रखना है। तिरासी से चार सतासी जाएगा, सतासी से सतासी संतावन जाएगा। पूछेगा तो दोनों मिला के भी पूछ सकता है, या एक पूछेगा तो इतना आप लोग आराम से याद रख सकते हैं। तो ये हो गया आपका अक्षांश और देशांतर। अब हम लोग आते हैं इसमें कौन कौन से राज्य से सीमाना इसका बनता है। सुनने में तो बहुत आसान लग रहा होगा कि कोई भी बता देगा कि इतना आसान चीज़ है कि कौन सा राज्य दिशा में, लेकिन जब क्वेश्चन घुमा के पूछेगा तो फिर आप वहां पे हड़बड़ा करके गलती मार दीजिएगा। आइए देखते हैं किस तरह से कि झारखंड के किस दिशा में कौन सा राज्य है। क्या झारखंड के किस दिशा में कौन सा राज्य है, सिर्फ पड़ोसी करने से याद नहीं है। टोटल कितना है तो टोटल हम लोग अभी काउंट करते हैं और इसमें बताते जाते हैं कि कौन कौन सा है। सबसे दिशा ज्ञान के लिए एक यहाँ पे हम बना देते हैं डायरेक्शन, ठीक है, एरो, ये नॉर्थ हो जाएगा, नीचे साउथ हो जाएगा, इधर ईस्ट हो जाएगा, इधर वेस्ट हो जाएगा, ताकि समझने में आप लोग को आसानी हो जाए। अब हम लोग देखेंगे तो ईस्ट इस साइड है, तो ईस्ट में कौन हो जाएगा, तो वेस्ट बंगाल।
वेस्ट बंगाल कहाँ हो गया? पूर्व में। पश्चिम बंगाल इधर पूछेगा तो इधर क्या है? तो इधर छत्तीसगढ़ है। तो छत्तीसगढ़ किधर हो जाएगा? तो इस साइड इधर डायरेक्शन देख रहे हैं आप, तो ये हो जाएगा किधर? इसका पश्चिम में, वेस्ट में। नीचे पूछेगा साउथ में, तो नीचे कौन सा हो जाएगा? तो ओडिशा हो जाएगा, नीचे ओडिशा हो गया। ऊपर पूछेगा तो ऊपर कौन सा हो जाएगा? बिहार हो जाएगा। उत्तर में डायरेक्शन देखिए, उत्तर की ओर बिहार हो जाएगा। और एक और जो बच रहा है कितना है? एक दो तीन चार, एक और राज्य है। टोटल कितना इसका सीमा बनाता है, कितने राज्यों से? तो पांच राज्यों से। जो पांचवा है वो क्वेश्चन में पूछा हुआ है, वो कौन सा है? तो ये यूपी है, उत्तर प्रदेश। जो कहाँ पे मिल रहा है? ये गढ़वा के पास। गढ़वा के पास आपका यूपी है। वो इधर से मुंह ऐसे घुसाए हुआ है। एक फोटो वायरल हुआ था जिसमें नेता लोग को माला पहना रहे थे लोग, तो उधर में क्या हुआ ना कि एक जो मोटा पेट वाला था उसका जगह नहीं मिल पाया, बीच में पॉल था, तो वो सिर्फ मुंडी घुसा करके इस तरह से अपना फोटो खिंचवा रहा था। तो उसी तरह से यहाँ पे यूपी जो है, यूपी इधर से मुंडी बोला हाँ हम भी हैं, हम भी इधर से मौजूद है। तो वो गढ़वा के पास यूपी यहाँ पे आकर के मिलता है। तो अगर दिशा पूछ देगा यूपी का तो वो क्या हो जाएगा? तो इधर आपका वेस्ट है, वेस्ट मतलब पश्चिम, और इधर क्या है? नॉर्थ है, तो ये नॉर्थ वेस्ट हो जाएगा। उत्तर पश्चिम दिशा से कौन है? तो यूपी है। अब देखिए इतना आसानी से हम बता दिए, लेकिन इतना आसानी से क्वेश्चन पूछेगा नहीं। अभी धीरे धीरे ना कंपटीशन इतना टफ हो जा रहा है। अभी जो सीटेट एग्जाम हुआ था पिछला, आ, हमको लगता है कि एक दो पहले वाला जनवरी, अभी तो लॉकडाउन में नहीं हुआ, इससे पहले जो सीटेट एग्जाम हुआ था उसमें झारखंड से क्वेश्चन पूछ दिया था। उसमें क्वेश्चन इसी से ही संबंधित था, लेकिन इतना आसान क्वेश्चन होने के बाद भी बहुत कोई उसमें गलती कर दिए थे। कैसे? तो उसमें पूछा था कि झारखंड किसके पश्चिम में है। तो अभी आप लोग को बताएं कि पश्चिम में छत्तीसगढ़ है तो बहुत लोग छत्तीसगढ़ मार देंगे, लेकिन क्वेश्चन उस लोग ध्यान से देखे नहीं या पढ़े नहीं कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, किसके पश्चिम में है, ये नहीं पूछा कि झारखंड के पश्चिम में कौन है। तो इसलिए याद रखिएगा, वो जब रीजनिंग पढ़ते होंगे तो उसमें सीटिंग अरेंजमेंट पढ़ते होंगे, तो उसी अनुसार से यहाँ पे याद रखिएगा कि अगर पूछेगा कि झारखंड के उत्तर में कौन है तो बिहार है, और झारखंड किसके दक्षिण में है तो बिहार के दक्षिण में है। जैसे कि अगर समझ में नहीं आ रहा है तो मान लीजिए एग्जाम एग्जाम तो आप लोग देते ही होंगे, तो एग्जाम हॉल में बैठा हुआ रहता ना, अरे तोर बगल में क्या बैठा रहा, तो बगल में मतलब दायां या बायां, मान लिया जाए कि एक साइड है पूरब, एक साइड है पश्चिम, ठीक है, पीछे है दक्षिण, सामने है उत्तर, तो सामने जैसे उत्तर हो गया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन बन सकता है ना कि तोर आगे क्या बैठल हलो, तो तोर आगे मान लीजिए तोर आगे राहुल बैठल हलो, चल ठीक हो, तोर आगे राहुल बैठल हलो, अगर क्वेश्चन वैसे ना पूछल को कि तू केकर पीछे बैठल हली, तब का हो तो कि हम राहुल के पीछे, केकर पीछे, और तोर पीछे क्या बैठल हो, मान ले श्याम बैठल हो तो श्याम हमर पीछे हलो, तो तू केकर आगे हो गली, तो श्याम के आगे तू हो गली और तोर आगे राहुल हो। अगर पूछतो तू केकर पीछे, तो ओकर पीछे तू, तोर पीछे ऊ, लेकिन आगू पूछतो ओकर आगे तू और तोर आगे ऊ। तो इस तरह से एक चीज समझ लियो, ठीक हो, कि कैसे कि अगर पूरब पूछतो पश्चिम पूछतो तो ध्यान दियो कि अगर सीधा से पूछतो कि केकर पश्चिम में झारखंड हो, केकर अगर पूछ दलको तो उल्टा लिखा जतो, ठीक हो। लेकिन अगर पूछलको का चीज कि झारखंड के पश्चिम में कौन राज्य हो, तो झारखंड के पश्चिम में छत्तीसगढ़ हो, लेकिन पूछ दो कि झारखंड केकर पूरब में स्थित हो, तो केकर पूरब में स्थित हो, तो छत्तीसगढ़ के। और अगर इस तरह से पूछतो कि झारखंड केकर दक्षिण में हो, केकर मतलब किसका, झारखंड किसका दक्षिण में, दक्षिण मतलब नीचे, तो किसका दक्षिण में, तो उड़ीसा का दक्षिण में नहीं है, बिहार का दक्षिण में है। बिहार आगे हो गया, बिहार के पीछे है झारखंड। तो झारखंड दक्षिण में केकर, केकर दक्षिण में हो, तो झारखंड बिहार के दक्षिण में हो। और झारखंड के दक्षिण में कौन हो, झारखंड के पिछवनिया में, तो झारखंड के दक्षिण में क्या हो, उड़ीसा हो नीचे में, ठीक हो। तो इस तरह से तो इनके पूरा याद रखे पड़तो दुइयो तरीका से। अगर सीधे से पूछतो तो सीधा से भी, और अगर घुमा के पूछतो तो वो याद रखियो कि केकर और के, के, के और किसके। अगर हिंदी में बोलेंगे, अगर के पूछेगा के पश्चिम में तो सिंपल सा के पश्चिम में, के पूरब में रहतो तो इधर, के उत्तर में ऊपर बिहार, के दक्षिण में उड़ीसा। लेकिन अगर पूछ तो किसके, काची पूछ तो किसके, तो बस यहीं पे क्वेश्चन में उलट जतो। उलट कैसे जतो, तो किसके मतलब का हो गलो, अब उ घुमा दिले हो कि किसके दक्षिण में, तो अब एकर दक्षिण में हो गलो झारखंड, किसके उत्तर में, तो उड़ीसा के उत्तर में, किसके, उड़ीसा के उत्तर में, ठीक हो। तो ये चीज तो बढ़िया से सब सीख लियो, बढ़िया से समझ लियो। अगर ये चीज बुझ गई तो क्वेश्चन कन्होस घुमा देतो तो लिख देबी। तो ये हो गलो एकर पड़ोसी, जितना भी पड़ोसी होलो सब बता दिलियो, जेकर में यूपी भी हो एने गढ़ावा पास, ठीक हो। तो गढ़ावा दन यूपी होने अलगे मुंह लटकेले हो। तो ये सब तोरिन के इतना याद रखना हो, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण सब तोरिन बढ़िया से याद रखियो। और के और किसके क्वेश्चन में रहतो तो ध्यान से देख के पढ़ के मारियो क्वेश्चन में कि के पूछ लियो कि किसके पूछ लियो, तो यहाँ से क्वेश्चन आ सको, यहाँ से पूछ सको। चल अब आगे देख लियो कि बिहार में अभी जो एकर किनारे किनारे हथुन तो हम इनके जो जिला हो सबके आसपास में अपन अपन जिला में सब जन रहे। तो इनसे एक रिक्वेस्ट हो छोटा सा कि कौन जिला में तोहरिन ही कमेंट में, कमेंट बॉक्स में जा करके अपन जिला के नाम और ओकर पड़ोसी कौन कौन जिला हो, अगर इतना सा खाली रिक्वेस्ट हो तोरिन कि अगर इंटरेस्ट लिए तो भी वीडियो में कि कैसे आगे और पढ़ना हो तो तोरिन अपने से अपन जैसे हजारीबाग में अधिकतर स्टूडेंट हमारे साथ जो जुड़ल हथिन अभी हजारीबाग से, तो हजारीबाग में हथिन तो ओखिन जान रहा कि ओकर अगल बगल कौन कौन सा जिला है, तो अगर जान रहा तो तुरिन लिख और comment कर, ठीक हो, कि हमहू देखियो तो कि कितना तुरिन के जानकारी हो कि हजारीबाग से जुड़ल कौन कौन आज जिला है, जिला भी पूछो है क्वेश्चन में, ठीक है। अगर झारखंड में JPSC या JSSC की तैयारी कर रहे तो जिला पर भी क्वेश्चन पूछतो, तो इनके अपन जिला के जानकारी ना हो कि तोर पड़ोसी में के हो, चतरा हो कि गिरिडीह हो कि धनबाद हो, से धनबाद सटो हो कि ना सटो हो से अगर पूछ दिलो तो, तो इसलिए अपन अपन जिला के सब तुरंत कम से कम एक comment कर कि हम इस जिला के हैं सर और इसका पड़ोसी ई ई है। सिर्फ जिला के पड़ोसी मत रख, अगर राज्य से सटो हो, जैसे हजारीबाग हो, हजारीबाग चौपारण से ऊपर जब बिहार से सटो हो, तो इस तरह से कि कौन राज्य से भी सट रहा तोर जिला, ये भी तोरा जानकारी होना बहुत जरूरी हो। तो इस तरह से तोरा हर चीज रटेल ना पड़तो, अपन आप में याद भी हो जतो। तो ऊपर में जो बिहार से मिले वाला जिला हथुन या बिहार से जेकर बॉर्डर बनो हो, तो उ सब कौन कौन सा जिला हो हथुन, कै गो हथिन? तो टोटल दस ठो जिला हथिन जो बिहार से सटो है। कै ठो? दस ठो। ठो मतलब दस जिला है जो सटता है। थोड़ा सा हम इसमें खोरठा यूज कर दे रहे हैं ताकि जिसका खोरठा है वो बोलचाल के भाषा वो पकड़ ले लिया है, तो वो सदानी भाषा में खोरठा ही रखता है, सदानी में। चलो ठीक है, अब आगे देखते हैं हम लोग। तो ये दस में से के के हथिन? तो दस में से अगर हम एने से शुरू करो, ये गढ़वा दन से सबसे किनारे कौन है? एने पश्चिमी दने, तो पश्चिमी दने सबसे पश्चिमी में हो के गढ़वा हो। अब गढ़वा से चालू कर तो गढ़वा हो, पलामू हो, चतरा हो, हजारीबाग हो, ये चार ठो पहले देख ले, गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग। एकरा याद कैसे रखबे? तो एकरा याद करे के बड़ी एक सरल ट्रिक जकरा बोलत हूँ, ठीक हो। तो याद करे के हो कि गड़िया पंचर हो का हजारीबाग और ऊपर कोडरमा हो, हजारीबाग और कोडरमा। तो यहाँ से गा से गड़िया, गड़िया मतलब गढ़वा, पंचर में यहाँ पे दो गो जिला हो, पलामू और चतरा। कौन कौन? पंचर से पलामू और चतरा। हाव, हाव से हजारीबाग और का से कोडरमा। तो गड़िया पंचर हो का, तो गड़िया पंचर, गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, इतना याद हो गलो। कोडरमा तक पांच गो के याद करा दिलियो, देख ले, ठीक हो। जरा ना याद होलो तो फिर से एक बार वीडियो फिर से पीछे करके फिर से आगे देख लियो। चल ठीक हो, अब आगे देखो यो, यहाँ, यहाँ देख गिरिडीह हो, ओकर बाद कोडरमा के बाद गिरिडीह, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा और साहेबगंज, ये सब बिहार के सटो थुन, बिहार वाला भी बतेले हो, ठीक हो। तो एकर में गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा और साहेबगंज, तो एकरा कैसे याद रखबी कि यार दूसर पार्ट देख कहानियां के, ठीक हो। तो एक बाद कैसे याद रखबी, गिरा दे दू गो सेब, गिरा दे दू गो सेब मतलब गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा, साहेबगंज, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा, साहेबगंज, पांच गो एने हो गलो। तो एकरा कैसे याद रख लियो, गिरा दे दू गो सेब, गिरा दे दू गो सेब, एने गड़िया पंचर हो का, गिरा दे दू गो सेब, तो गिरा दे दू गो, गड़िया पंचर हो गलो, ढेर लोड हो गलो तो दू गो सेब गिरा दे। तो इस तरह से याद रख सको कि गिरा दे दू गो सेब, तो गिरा मतलब गिरिडीह, दे मतलब देवघर, दू मतलब दुमका, गो मतलब गोड्डा और सेब मतलब साहेबगंज। तो इस तरह से दसों याद हो जतो। इधर से एकदम सीरियल से देख ले, एकदम दसों बता दिलियो कि गड़िया पंचर हो का, गिरा दे दूगो सेब। तो इस तरह से ऊपर के तोरे बिहार के दसों हो जतो। अब आगे हम देखो यो पश्चिम बंगाल दन, तो पश्चिम बंगाल में अभी के कर सरकार हो, ममता बनर्जी के, ठीक हो, पूरा अभी हड़का के रख लियो वहां पे सबके। तो वहां पे मान ले एक एसपी हो, इधर से अब पश्चिम बंगाल में जो सटे वाला हो ओकर सब जिला के बता दिले हो। एसपी, एसपी मतलब का होलो, वहां के जो हड़का के रख लियो पश्चिम बंगाल में, तो पश्चिम बंगाल के एक एसपी हो, वो का बोल हो, यहाँ देवघर हो, ठीक, सॉरी दुमका हो, तो एसपी जो हो वो डीजे बंद करा दलको। एसपी डीजे, ये दुमका वाला डी यहाँ पे लिख रही हो, एसपी डीजे बंद, बंद मतलब बोकारो और धनबाद। पहले जिला सब देख लो, ओकर बाद ओकर कोड बता दियो। यहाँ पे हो तो साहेबगंज, पाकुड़, दुमका, जामताड़ा, जे से जामताड़ा, डी से यहाँ पे धनबाद हो जतो, ठीक हो, डी एच कर दियो ताकि कंफ्यूज मत कर दियो, धनबाद हो जतो। ओकर बाद यहाँ से बोकारो, फिर रामगढ़, रांची, ये रांची को पूरा इतना बड़ा जो दिखा रहा है रांची, सरायकेला खरसावां और ये ईस्ट सिंहभूम। ईस्ट सिंहभूम को यहाँ जमशेदपुर एकरे में हो, ईस्ट सिंहभूम में कहाँ हो, जमशेदपुर हो। तो एकर कोड एक बार देख ले, यहाँ पे भी कई ठो टोटल, तो दस ठो जिला हो, दस ठो जिला हो जेकर में ऊपर बिहार में बतेलियो दस ठो जिला ऊपर में टच करो, दस ठो जिला पश्चिम बंगाल में भी टच करो। तो पश्चिम बंगाल में टच करे वाला कौन कौन हो, तो अभी बतेलियो जे कौन, साहेबगंज, पाकुड़, दुमका, जामताड़ा, धनबाद, बोकारो, रामगढ़, रांची, सरायकेला खरसावां और ईस्ट सिंहभूम, मतलब पूर्वी सिंहभूम या जमशेदपुर से ओकरा याद रखियो। अब एकरा याद कैसे रखबी, तो जैसे भी बतेलियो कि पश्चिम बंगाल में अभी ममता बनर्जी पूरा टाइट के लिए, तो वहां के एसपी के आदेश दिलो, ठीक हो, कि ए जो वहां के एसपी के आदेश दिलो का चाहिए कि डीजे बंद कर दो। बंद में यहाँ बोकारो और धनबाद, इतना याद रखियो, बंद, एसपी डीजे बंद कर दो। और करो मतलब यहाँ से खरसावां, जे खरसावां हो, सरायकेला खरसावां, सरायकेला खरसावां, तो एकरा के आर कि एसपी के बोला कि डीजे बंद कर, एसपी डीजे बंद कर, कहाँ कहाँ, तो रामगढ़ में, रांची में और जमशेदपुर में, तीन गो शहर में, तीन गो शहर में आदेश होलो डीजे बंद करे के। तो केकरा आदेश दल को, कौन आदेश दिलो, पश्चिम बंगाल से, पश्चिम बंगाल से सटे वाला केकरा आदेश दल को, एसपी के, एसपी मतलब साहेबगंज और पाकुड़। और काची आदेश दल को, तो डीजे बंद करे के, तो डीजे बंद मतलब डी से दुमका और जे से जामताड़ा, अब बंद, बंद में बा से हो गलो बोकारो और दा से हो गलो धनबाद, ठीक हो, इतना याद हो गलो, बोकारो बंद और धा से धनबाद, तो डीजे दुमका और जे से जामताड़ा। तो एसपी के आदेश दलो काची डीजे बंद करे के। अब कहाँ कहाँ आदेश दल को, तो आदेश दल को कहाँ, रांची में, रामगढ़ में और कहाँ पे एक और जमशेदपुर में, ईस्ट सिंहभूम जकरा बोलो है। और कर, कर से यहाँ पे खरसावां हो, डीजे बंद कर, कर मतलब सरायकेला खरसावां, बंद कर, कर खरसावां। तो इस तरह से याद हो तो दस ठो एने कहाँ, पश्चिम बंगाल वाला, पश्चिम बंगाल में एसपी बोले डीजे बंद कर, कर मतलब खरसावां, याद रखियो। तो डीजे धनबाद, सॉरी डीजे में दुमका और जामताड़ा याद रखियो। अब बंद में बोकारो और धनबाद दो गो, और कहाँ कहाँ बंद होला, तो रामगढ़ में, रांची में और जमशेदपुर में। तो ये सब दसों जो है ये कहाँ पश्चिम बंगाल में टच करो, इतना इधर हो गलो। अब आओ नीचे में, नीचे वाला तो बड़ी आसान हो, नीचे हो उड़ीसा में, उड़ीसा में याद रखियो एस तीन ठो, तीन ठो एस। कई गो जिला टच करो उड़ीसा में? तीन ठो, और तीनों में एस याद रखियो। एस मतलब सिंहभूम सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सिमडेगा। तो सिंहभूम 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 और सिमडेगा, सॉरी दो बार सिंहभूम और एक सिमडेगा, तो ये तीनों से तीन एस, थ्री एस कहाँ? उड़ीसा में। उड़ीसा में भी एस हो और सिमडेगा में, सिंहभूम में, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम, तो तीनों एस के याद रखियो उड़ीसा में। इधर तो आसानी से याद होता तीन ठो, बिहार में दस ठो, बंगाल में दस ठो, नीचे उड़ीसा में तीन ठो। अब आओ ये इधर छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ में कै गो जिला सटो थुन? चार ठो। तो कौन कौन सटो थुन? तो एगो हो गढ़वा, जो ऊपर यूपी में भी सटो हो, तो गढ़वा, लातेहार, गुमला और सिमडेगा। तो एकर में देख कैसे याद रखबे, एकरा याद करे के सबसे बढ़िया ट्रिक का हो कि गलत, गलत से गढ़वा और लत से लातेहार, गलत गमला, गलत गमला, इतना याद रखो, गलत गमला ले आन लियो काची वास्ते, तो सिम रोपे वास्ते, तो गलत गमला में सिम रोपा गलो, गलत गमला में सिम रोपा, तो गलत में का हो गलो, गा से गढ़वा, लत से लातेहार, गमला मतलब गुमला, गुमला और सिम, गुमला गमला में सिम लगा ले, तो गलत गमला में सिम लग गलो। तो इस तरह से याद हो तो का चीज छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में सिम एथी एलो, छत्तीसगढ़ से सिम एलो लेकिन गलत गमला में लग गलो, छत्तीसगढ़ से सिम मिलो लेकिन गलत गमला में वो सिम के गाछ लग गलो। सिम मतलब समझो है ना, वो जो सिम के तरकारी बनो से, ठीक हो, तियन जकरा बोलो थन। चल अब आगे देख, इतना पूरा तुरंत के अब याद करा दिलियो कौन कौन राज्य हो गलो। अब आंतरिक राज्य देख कि जे केकरो से ना मिलो तो उ कौन कौन हो गलो, तो एगो खूंटी हो, खूंटी में देख उ कोई राज्य से टच ना करतो, अंदरे हो। एगो लोहरदगा हो, लोहरदगा केकरो से टच ना करतो, और बाकी के जितना राज्य, सॉरी जितना जिला हथुन वो सब कोई ना कोई से टच कर लेथुन। तो अब तोरिन के जो टास्क दिलियो फिर तोरिन अपन काम अब करियो। अब आज के लिए इतने रेल दियो, अगला वीडियो में कोशिश करबो कि एकरा और डिटेल से तो इनके अपन लैंग्वेज में समझावे के। तब तक के लिए सबके एक बार फिर से जोहार, और जे जे चैनल सब्सक्राइब नहीं कर ले से अभी कर ले, क्या कि झारखंड पढ़े वाला चीज ना हो, बुझे वाला चीज हो। तुम झारखंड में रह रही, एक खा पी रही और एकरे बारे में ना जानो है, इसलिए एक जानना जरूरी ना, परीक्षा में तो तबे अपन तरीके से भी एकरा पढ़ सको है। इसलिए हमारे साथ बनल रहा, आगे इसी तरह के तुरंत के वीडियो मिलते रहते। तब तक के लिए धन्यवाद।